Hello friends, welcome back to Rani's kitchen. आज मैं आपसे एक medicinal recipe शेयर करूंगी। ये रेसिपी मैंने खुद ट्राई किया था, जो मुझे इससे बहुत ही ज़्यादा फायदा हुआ था, तो सोचा मैं आपसे ये रेसिपी शेयर करूं। हाई बीपी और हार्ट पेशेंट के लिए ये बहुत ही फायदेमंद है। डाइट में हाई कोलेस्ट्रॉल और बहुत सी वजहों से आर्टरीज यानी खून की नलियां बंद हो जाती हैं, जिससे सर्कुलेशन में प्रॉब्लम आ जाती है और बहुत से दिल के मर्ज को रास्ता देती हैं। इसमें जितने इंग्रेडिएंट्स हैं ये बीपी को कम करने और नुकसानदेह कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करेंगे और आप एनर्जेटिक महसूस करेंगे। आप अपनी प्रिस्क्राइब्ड मेडिसिन लेते रहें और इसको सुबह खाली पेट यानी नहार मुंह 1 स्पून ले लें रोजाना। हाँ, अगर आपको इसको लेने के बाद कोई प्रॉब्लम होने लगे तो आप इसको लेना तुरंत बंद कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। 1 कप लहसुन का रस, 1 कप अदरक का रस, दोनों को छील के मिक्सर में पीस लें थोड़ा सा पानी की मदद से। उसके बाद एक मलमल का कपड़ा ले लें, उसको उसमें डाल के छान लें यानी जूस निकाल लें। और ये 1 कप नींबू का रस, 1 कप एप्पल साइडर, चारों चीजों की क्वांटिटी बराबर होना चाहिए। लहसुन का रस, अदरक का रस, नींबू का रस, एप्पल साइडर, चारों चीज़ों को डाल के हमने गैस में पतीली पे चढ़ा दिया है। अब इसको बॉयल होने देंगे। जूस में उबाल आने लगा है। इसको हम जब तक पकाएंगे जब तक ये 3 कप ना हो जाए यानी 1/3 हो जाए। और इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे 15 से 20 मिनट तक इसको हम पकाएंगे।
ये देखिए ठीक होने लगा है, यानी 1 कप जल चुका है। अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको पूरी तरह ठंडा होने देंगे। 3 कप शहद लेंगे। मिक्सचर पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। अब इसमें ये तीनों कप शहद हम ऐड कर देंगे। अब इसको बहुत ही अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही अब अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। अब एक कांच का कंटेनर ले लेंगे, उसके बाद इसमें भर लेंगे। दोस्तों, इस रेसिपी को आप घर पे ज़रूर ट्राई करें और अपने फोटोज़ और वीडियोज़ मुझे इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे शेयर कर सकते हैं। फिर एक और सिंपल, टेस्टी और हेल्दी रेसिपी के साथ मिलते हैं। Thank you.